खबर उत्तराखंड से सामने आ रही है। दरअसल पूर्व मंत्री harak singh rawat की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। हरक के बेटे के कॉलेज और पेट्रोल पंप पर छापेमारी हो रही है इस वक्त। उत्तराखंड से इस वक्त की ये बड़ी खबर।
आपको बता दें कि Vigilance Team की ये कार्रवाई चल रही है छापेमारी की, और कॉर्बेट में घोटाले के मामले में ये छापेमारी हो रही है। कॉलेज में पहुँचे harak singh और बहू अनुकृति गुस्सा गए हैं। आप देखिए छापेमारी चल रही है और इसी बीच कॉलेज और पेट्रोल पंप दोनों पर ही छापेमार की गई है। इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी सोहेल जुड़े हैं। सोहेल, और क्या कुछ जानकारी? सुरेंद्र इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुरेंद्र सीला, इस वक्त क्या जानकारी वहाँ से मिल रही है? छापेमारी की कार्रवाई अभी भी चल रही है और हम देख रहे हैं कि मंत्री खुद काफी गुस्से में नजर आ रहे हैं।
देखिए बिल्कुल, ये उत्तराखंड के पूर्व कैबिनेट मंत्री हैं, यूपी के जमाने से मंत्री रहे हैं और इस समय कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं। कांग्रेस ने राजस्थान के चुनाव के लिए इन्हें ऑब्जर्वर भी बनाया है। इनके बेटे के जो मेडिकल कॉलेज है, Doon institute of medical sciences कर, करके जो इनका कॉलेज है, उस कॉलेज में विजिलेंस की छापेमारी चल रही है। ये वहाँ पे मौजूद हैं। इनकी बहू अनुकृति गोसाई जो कांग्रेस की नेता है और लैंसडाउन से 2022 का विधानसभा चुनाव लड़ चुकी है, वो वहाँ पर मौजूद है। विजिलेंस की टीम इनसे पूछताछ कर रही है क्योंकि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में पाखरो रेंज में जो घोटाला हुआ था उसमें इनके खिलाफ आरोप हैं। विजिलेंस मामले की जांच कर रही है। सीएजी ने एक अंतरिम रिपोर्ट, अपनी विशेष रिपोर्ट दी थी जिसमें यह कहा था कि एक बड़ा जनरेटर जो इस परियोजना में लगना था वो इन्होंने अपने बेटे के मेडिकल कॉलेज में लगाया और कुछ और घोटालों की बात कही है।
जी
तो इस समय इनकी ये पूरी छानबीन चल रही है, विजिलेंस पूछताछ कर रही है।
सुरेंद्र, जिस कॉर्बेट घोटाले का आप जिक्र कर रहे हैं, जिसको लेकर के छापेमारी चल रही है, इस घोटाले के बारे में और अगर कुछ डिटेल्स आपके पास है बताइए, पूरा मामला क्या है?
harak singh rawat के लिए ये
इसके अलावा भी क्या इससे पहले नोटिस दिया गया था, पूछताछ के लिए बुलाया गया था और आज एकदम से छापेमारी यहां हो रही है, किन किन ठिकानों पर हो रही है?
देखिए बिल्कुल, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की जो पाखरो रेंज है उसमें अवैध पेड़ों का कटान, शिकार, ऐसे कई गंभीर आरोप लगाए गए थे और इस पूरे मामले पर उत्तराखंड के सीनियर आईएफएस अधिकारियों के खिलाफ जांच बैठी थी। कुछ अधिकारी रिटायर्ड हो चुके हैं, कुछ अधिकारी अभी कार्यरत हैं। इन सब पर जब जांच टीम ने जांच शुरू करी तो इसके बाद मुख्यमंत्री के आदेश पर विजिलेंस की जांच भी शुरू हुई और पूरी शक की जो सुई है वो harak singh rawat की ओर पहुँची थी क्योंकि ये तत्कालीन फॉरेस्ट मिनिस्टर थे, वन मंत्री थे।
बिल्कुल सुरेंद्र,
और अब ये पूरी जो जांच है हल्द्वानी विजिलेंस की टीम।
बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। सुरेंद्र, आप नजर बनाए रखिए।
Zee News.